जीफांग आप डाउनलोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिलकुल फ्री तुमा भी चुप रहोगी अरे रंबीर का तो ठीक है वो घर का बेटा है लेकिन एन आउसाइडर आउसाइडर भी मुझे कुछ बोल के सुना देगा और तुम चुप रहोगी हरे मुझे आउसाइडर भूले से पहले आप अपना स्टेस तो देख लीजे अब जब बहुए से सुनाल जाती है तो क्या उनके साथ उनकी मुआ भी चली जाती है वो घर यू इज़त देने के लिए अकर हाथ चोड़ सकती हो तो किसी की इज़त बचाने के लिए हाथ रोपी सकती हो आप बड़ी है आपको अधिकार है अगर छोटे कुछ गलत करें गलत बोले तो हाथ उठाने का लेकिन जब वो सच बोट रहे हो तब नहीं आउटसाइडर नहीं है शाहना बल्कि आउटसाइड वर्ल्ट से मुझे बचाने वाली मेरी अपनी बहन है जब हम होश्यारपूर में थे तब इसे ने मुझे सिखाया था कि बाहर के दुनिया के साथ कैसे लड़ते हैं जूट का घलत का सामना कैसे करते हैं घर में माने मुझे समाला था और बाहर मेरी शाहना ने इसलिए वो कोई आउटसाइडर नहीं है मेरी अपनी बहन है जब मैं दिल्ली आई थी ना तो मेरी सो कॉल फैमली नहीं थी मेरे साथ ये थी मेरी शाहना जिसे आप आउटसाइडर कह रहे हैं इसने कभी मेरा साथ नहीं चोड़ा हमेशा मेरा साथ निवाया है हमेशा मेरी साथ खड़ी रही है क्योंकि ये मेरी पहले फैमली के रिष्टे तो यूँ ही बन जाते हैं जनम के साथ पर कुछ रिष्टे होते हैं जो हम खुद बनाते हैं और जब हम रिष्टे बनाते हैं तो उन रिष्टों पर हमें गुरूर होना चाहिए भीमान होना चाहिए गर्व होना चाहिए ये वो रिष्टा है जिसमें मुझे गुरूर है इसलिए आप मुझे ठेस पहुँचा सकती है मेरी गुरूर को नहीं सौरी पूची मैंने हमेशा आपके रिस्पक की है आपके लिए हमेशा मेरे दिल में प्यार ही रहा है लेकिन कभी आपकी तरफ से ऐसा कुछ नहीं था मेरे लिए आपके दिल में मेरे लिए छोटी सी जया भी नहीं बनी. लिकिन इसों के, अब मुझे कोई जगळ जाये भी नहीं. आप अपनी फैमिली के साहत रहिये, और मुझे अपनी फैमिली के साहत इतुरे नहीं. ऐँ से लिए फैमिली ड्रामा चल रहा है, अरे कोई बताएगा मुझे कि ये क्या पूफ करने की कोशिश कर रहे है बहुत समय पहले आपसे सवाल पूछा हुआ हम लोगों ने आप जवाब देंगी या इसी बात भुमाती देंगी कोई जवाब नहीं है मेरे पास तुम्हारे इस नॉंसेंस सवाल का